जे हिन दोस्तो स्वागत करते हैं आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में मैं हूँ रोही तो आप देख रहे हैं जे एच टेंट है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि भारतिये रेल्वे में आजकल पेसंजर ट्रेनों में WAG9 लोको मोटीब का परियोग क्यों किया जा रहा है क्योंकि वेब सेवेल लोको मोटीब का प्रोडक्शन कम हो रहा है या फिर वेब सेवेल लोको मोटीब में कुछ तक्निकी दिक्कत आ गई हो क्या फिर Web7 locomotive को चलाने वाले लोको-पायलेक की कमी हो गई हो इन तीन कारणों के चलते ही आजकल पेसेंजर ट्रेनों से Web7 locomotive को हटा कर WAG9 locomotive का परियोग कीया जा रहा है तो दोस्तो आप सभी लोगों के दिमाग में एक सब ज़रूर आया होगा की आखिर भारतिये रेल्वे के द्वारा पेसंजर ट्रेनों में WAG9 लोकोमोटीब को ही क्यूं लगाया जा रहा है तो दोस्तो इस चीज को और अच्छी तरीके से समझने के लिए आपको लोकोमोटीब के टेकनिकल फंसन को समझना होगा दोस्तो देखिए दरसल हो किया रहा है कि भारतिये रेल्वे में जिन पेसंजर ट्रेनों में WAG9 लोकोमोटीब को लगाया जाता था उसी लोकोमोटीब के बदले में आजकल पेसंजर ट्रेनों में WAG9 लोकोमोटीब का परियोग किया जा रहा है तो दोस्तो अगर आम लोग Web 7 Locomotive और WAG 9 Locomotive के टेकनिकल फंसन को समझ लेंगे तो आपको बहुत सारी चीजों के बारे में समझ में आ जाएगा दोस्तो WAG 9 Locomotive की मैकसिमाम स्पीड 100 किलोमीटर परती घंता है और इस Locomotive की पावर आउटपुड 6122 हप है और अगर वहीं बात करें web 7 locomotive की maximum speed की तो web 7 locomotive का maximum speed 140 km परती घंटा है और web 7 locomotive की horse power 6000 HP है तो इस तरीके से अगर आप लोग WAG9 locomotive और web 7 locomotive को देखेंगे तो दोनों locomotive का technical function लगबग सेम है तो इसका मतलब यह है कि WAG9 locomotive और web 7 locomotive में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है इन दोनों locomotive में अंतर सिर्फ maximum speed और ट्रेक्टिव इफोर्ट की है दोस्तों ट्रेक्टिव इफोर्ट का मतलब यह होता है कि वह locomotive gear ratio पर depend करता है अगर इन दोनों locomotive में gear ratio की बात करें तो WAG9 locomotive का gear ratio है 107 अनुपात 200 और web 7 locomotive का gear ratio है 70 अनुपात 20 यानि कि web 7 locomotive जल्दी speed पकर लेती है और WAG9 locomotive की बात करें तो WAG9 locomotive का maximum ट्रेक्टिव इफोर्ट यानि कि भारी भरकम मालगारी को भी खिस सके इन दोनों locomotive के technical function के हिसाब से यहाँ पर इन दोनों locomotive का manufacturing या production किया गया है तो दोस्तों अगर आप लोग आजकल passenger trainों में WAG9 locomotive को लगा हुआ देख रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि WAG9 locomotive उस passenger train को खीच सकता है यानि कि अगर passenger train में 24 से 22 कोच लगे होंगे तब भी WAG9 locomotive passenger train को खीच सकती है जैसे वेब 7 locomotive खीचती है बस इन दोनों locomotive में speed का अंतर रहेगा वेब 7 locomotive की maximum speed 140 km परती घंटा होती है और वही WAG9 locomotive की maximum speed 100 km परती घंटा होती है तो दोस्तो इसलिए भारतीय railway जिन passenger train में 20 से 22 या फिर 18 कोच लगे होते हैं तो इन passenger train में आजकल भारतीय railway के द्वारा WAG9 locomotive का परियोग किया जा रहा है इसलिए आजकल passenger train में WAG9 locomotive का परियोग किया जा रहा है तो दोस्तो आसा करते हैं कि आपको इन सब चीजों के बारे में अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तो मिलते हैं इसी तरह से एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद